Hello dear students, welcome back to this channel. काफ़ी टाइम से बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि मैम msc entrance की preparation कैसे करें, प्लीज़ बुक्स के बारे में बता दो, प्लीज़ ये बता दो बेसिक कितने इंपॉर्टेंट हैं, एंड प्लीज़ ये बता दो कि हमें एडवांस कहाँ से करना है और कितना करना है। तो इस वीडियो में मैं इसी की बात करूँगी कि how to prepare for your msc entrance, CUET, DUET, PUCET, Aligarh Muslim University, Jamia, अगर आप हरियाणा के हैं तो हरियाणा की यूनिवर्सिटीज़, ओडिशा के हैं तो ओडिशा CPET, अगर आप असम के हैं तो गुवाहाटी यूनिवर्सिटी, राजस्थान के हैं तो राजस्थान यूनिवर्सिटी। ऐसे ही काफ़ी सारे स्टेट की अपनी अपनी यूनिवर्सिटीज़ हैं और जो कुछ कॉमन है वो CUET common entrance test के अंडर आ रही हैं। तो यहाँ पे मैं जो बात करूँगी वो लाइफ साइंस सब्जेक्ट के बारे में बात करूँगी, ठीक है। बॉटनी, जूलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी। तो CUET की अगर मैं बात करूँ तो उसके अंदर preparation करने में माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक, बायोकेमिस्ट्री, इन सब में कुछ ज़्यादा अलग चीज़ें नहीं हैं। बट अगर आप सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी को टारगेट करते हो तो वहाँ के मैं आपको कोर माइक्रोबायोलॉजी के बारे में यहाँ पे नहीं बताने वाली हूँ। मैं अगर सिर्फ DU की बात करूँ तो botany, zoology, plant mole bio and biotechnology, genetics, cell bio, इन सब एग्ज़ाम्स के बारे में कॉमनली बता सकती हूँ क्योंकि वो कॉमन एग्ज़ाम है। बट DU का माइक्रो का पेपर थोड़ा सा अलग होता है। तो यहाँ से आप सबको ये पता चल रहा है कि आप ऑल इंडिया के कोई भी स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटी की अगर preparation करते हो तो आपको ज़्यादा कुछ अलग नहीं पढ़ना, बस सबका अपना थोड़ा सा अलग पैटर्न होता है। अब बात आई कि मैम CUET क्या है। पहले तो देखो सबके अलग एंट्रेंस होते थे, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, JNU, इसके अलावा जो फेमस यूनिवर्सिटी है Hyderabad university, Banaras Hindu university, Pondicherry university, Pune university. तो पुणे यूनिवर्सिटी का तो अभी अपना अलग से हो रहा है, पौंडीचेरी इसी में आ गया है। तो काफ़ी सारे, पहले तो आपको लिस्ट पता होनी चाहिए कि कौन सी यूनिवर्सिटीज़ किसके अंदर आ चुकी है, ठीक है। फिर बात करें preparation की, क्या मैम इलेवन ट्वेल्थ के एलन आकाश के मॉड्यूल या कोई भी कोचिंग के मॉड्यूल इनफ होंगे? आंसर इज़ बिग नो, क्योंकि आप msc entrance की तैयारी कर रहे हो, आप सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ का पेपर देने नहीं जा रहे हो। इलेवन ट्वेल्थ करना इज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट। नीट के थर्टी फाइव ईयर्स के क्वेश्चन जो आए हैं, एम्स के जो क्वेश्चन आए हैं, करना इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, बट वो सिर्फ इनफ नहीं है। अगर आप कुछ लोकल जगह की preparation कर रहे हो, माइट भी वहाँ का पैटर्न ऐसे हो सकता है कि आप बेसिक करो तो आपका काम वहाँ से चल जाएगा।
बट इन केस आप बेसिक नहीं करते हो, सिर्फ एडवांस पे चलते हो, तब भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्योंकि इस साल 2022 में जो पेपर हुआ था, काफ़ी बच्चे थे मेरे स्टूडेंट्स वहाँ। मैं जब पढ़ाती थी, मेरे पास 150 प्लस स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे, तो मैंने स्टूडेंट्स को बोला था एडवांस भी हम कर रहे हैं, बेसिक मैंने उनसे नोट्स भी शेयर किए थे कि आप लोग इन बेसिक्स को भी यहाँ से पढ़ना। जिन्होंने पढ़ा उनका काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम गया, जिन्होंने अपने बेसिक्स पे वर्क नहीं किया या जिन्होंने सिर्फ बेसिक पे वर्क किया, एडवांस चीज़ें नहीं पढ़ी, वो कहीं ना कहीं या तो एडमिशन नहीं ले पाए या ले पाए तो थोड़ा सा आ, कम लेवल वाली यूनिवर्सिटी में ले पाए। बट उनको खुशी है कि मैम चलो एटलीस्ट कहीं तो हुआ। अब आपके लिए बात है कि मैम कैसे तैयारी शुरू करें। शुरू करो इन केस फॉर एग्जांपल आप लिस्ट बना लो कि आपकी पहले तो आपको कितनी जो यूनिट्स हैं वो करनी है। आप लाइफ साइंस के हो तो आपको पूरा बॉटनी पूरा जूलॉजी करना है। आप माइक्रोबायोलॉजी के हो तो CUET microbiology की मैं बात करती हूँ तो उसमें कोर जूलॉजी के सब्जेक्ट्स नहीं दे रखे। इन जनरल जो होता है, इन जनरल में क्या होता है, इन जनरल में होता है biochemistry, cell biology, ecology, evolution, mol bio, genetics, biotechniques, biochemistry etcetera. जो ये यूनिट्स हैं ये आ जाती हैं इन जनरल यूनिट्स में। ये आप बॉटनी हो, जूलॉजी हो, लाइफ साइंस हो, माइक्रोबायोलॉजी हो, बायोटेक हो, सब में आती हैं ये यूनिट्स। बात है कौन सी थोड़ी अलग है, अलग हैं बॉटनी के अंदर आ जाती हैं प्लांट एनाटमी, प्लांट मॉर्फोलॉजी, इसके अलावा टेक्सोनॉमी, टेक्सोनॉमी के अलावा algae, fungi, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, इसके अलावा एम्ब्रियोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स, इसके अलावा इकोनॉमिक बॉटनी एंड इसके अलावा प्लांट फिजियोलॉजी। तो ये जो यूनिट्स हैं ये सिर्फ बॉटनी में आती हैं। जूलॉजी में सेम इसी तरीके से parasitology, immunology, cancer biology, developmental biology of the animal, animals की पूरी diversity, chordate, non chordate, animal physio, animal की इकोनॉमिक आती है अलग से, एनिमल्स में इवोल्यूशन और इकोलॉजी की थोड़ी सी अलग से डिटेल होती है जो बॉटनी जूलॉजी वाले बॉटनी वाले नहीं पढ़ते। तो ये जो हैं ये अलग है, बॉटनी में ये अलग है। लाइफ साइंस को ये सब भी करना है, ये सब भी करना है, और जो कॉमन था लाइफ साइंस का वो सब भी करना है। ठीक है, क्या क्या मैंने बोला अगर आप मिस कर गए तो फिर से वीडियो को पीछे करके एक बार देख लेना कि क्या मैंने बताया था। ठीक है, तो ये सारी यूनिट्स जो हैं ये आती हैं। बात है अब आप माइक्रोबायोलॉजी को अगर टारगेट कर रहे हैं, CUET microbiology में एनिमल की जो स्पेसिफिक यूनिट्स थी ये नहीं दे रखी, बॉटनी वाली सारी दे रखी हैं, लाइफ साइंस वाली जो इन जनरल थी वो दे रखी है। तब आपको देखना है कि आप किसको टारगेट कर रहे हो। फिर बच्चे मैसेज करते हैं मैम प्लीज़ आप सिलेबस भेज दो ना प्लीज़ मैम। तो <laughs> थोड़ा सा खुद सर्च करो। अगर आपको CUET का सिलेबस देखना है तो N T A C U E T P G की वेबसाइट पे जा सकते हो, वहाँ पे आपको सारा सिलेबस का लिस्ट मिलेगा। मेरी पुरानी वीडियोस विजिट करो, मैंने सब बताया हुआ है, थोड़ा विजिट करोगे तो सब मिलेगा आपको, ठीक है। इसके अलावा डी यू के अंदर कंप्लीट बी एस सी का ही सिलेबस आता है। थोड़ा और आइडिया लगाना है, पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर लो। अच्छा ma'am please past year question paper भेज दो। अरे बेटा मैम ने सब कुछ भेज रखा है, यूट्यूब देखो मैम का, टेलीग्राम देखो, टेलीग्राम पे नहीं ऐड हो तो as a student Telegram app is good for you, तो टेलीग्राम डाउनलोड करो। मेरा भी चैनल है Study With Pooja Mittal, search करो आपको मिलेगा, ज्वाइन करो। मेरा ऐप भी है प्ले स्टोर पे, Study With Pooja Mittal app search करो, एंड्रॉयड में डाउनलोड हो जाएगा। आईफोन यूज़र हो तो वेबसाइट से आप विज़िट करके ऐप के सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि वहाँ पे क्या है क्या नहीं है। लाइकवाइज मेरे यूट्यूब पे भी मैंने botany, zoology, life science, microbiology इन सब के पेपर अपलोड किए हुए हैं। बाकी दूसरे सब्जेक्ट के आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा देखना पड़ता है, सब चीज़ें अवेलेबल हैं, फिर भी नहीं है मैसेज कर दिया करो, आपको वो चीज़ें मिल जाएंगी। तो बात आई जो सेल्फ स्टडी करते हैं उनके लिए कि आपको पूरा सिलेबस देखना है, आपको ये लिस्ट बनानी है कि आपको कितनी यूनिट्स करनी है। सिलेबस देख लिया, लिस्ट बना ली। अब आपको अगर पहले से आप सोच रहे हो कि मैं अच्छा हूँ, मुझे इतना तो आइडिया है, मैं पेपर देखूँगा तो ये बता सकता हूँ कि ये क्वेश्चन सेल बायो का है, ये क्वेश्चन जेनेटिक्स का है, ये क्वेश्चन मोल बायो का है, तो एक बार आप पेपर उठा के देखो कि कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन आए हुए हैं, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्या ये इलेवन ट्वेल्थ बेसिक के ही हैं या थोड़ा सा एडवांस है। ये सही पढ़ने का तरीका है। तो आपको अगर समझ में आता है कि यार बेसिक भी काफ़ी पूछा हुआ है या थोड़ा सा एडवांस भी पूछा हुआ है, फिर आप उस अकॉर्डिंग अपनी preparation को करना शुरू करो। बाकी सिर्फ पास्ट ईयर क्वेश्चन पे रिलाई करना सही नहीं है, क्योंकि क्या होता है कि पहले किस टाइप के क्वेश्चन आए हुए हों, अब किसी और टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं, तो कंप्लीट सिलेबस करना ही इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। तो अभी करना कैसे है, करना ऐसे है, जो भी यूनिट उठाओ, या तो ऐसे करो कि दो महीने लो, कंप्लीट इलेवन ट्वेल्थ अच्छे से अच्छे से बहुत डीप में उसको पढ़ो, बहुत अच्छे से पढ़ो। कोई भी कोचिंग मॉड्यूल या एलिमेंट्री ट्रूमेंस बायोलॉजी या जो भी बुक आपको अच्छी लगती है, मुझे नहीं पता हो तो आप वहाँ से कर सकते हो। फिर साथ में नीट की थर्टी फाइव ईयर्स की कोई पुरानी बुक आती है, जैसे एम टी जी की बुक आ जाती है जिसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन दिए रहते हैं जो पहले आए हैं, सारे क्वेश्चन लगाओ, क्वेश्चन लगा लिए, बेसिक काफ़ी अच्छा कर लिया, रिवाइज़ करो।
फिर आप एडवांस वाला जो पोर्शन है, जितना ज़रूरी है, पाथफाइंडर की बुक बोलते हैं, वहाँ से लिमिटेड चीज़ों को पढ़ो, नोट्स बनाओ और रिवाइज़ करो और वहीं से सारे क्वेश्चन करो। कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी पड़ेगी एटलीस्ट छः से सात महीने या फिर आठ महीने। जब तक कंसिस्टेंसी नहीं होगी तब तक नहीं समझ में आएगा क्या करें, क्योंकि शुरू में एक डेढ़ महीना अडप्ट होने में लग जाता है। अगर आप चाहते हैं करना और पर थोड़ा सा लेज़ी हो जाते हैं, जो काफ़ी बच्चा ऐसा है कि मुझे करना ही है, मुझे करना ही है, वो फिर भी एडजस्ट होने में दस दिन तो लगाएगा ही। उसके बाद चीज़ें जब समझ में आने लगेंगी तो कंटिन्यू कर सकता है। बट प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम आती है कि बच्चा शुरू तो करने की सोचता है बट शुरू ही नहीं करता। शुरू कर देगा तो दो दिन में ही उसको सब चाहिए, वो नहीं मिलता तो वो वैसे छोड़ देता है। तो लास्ट तक जीतता वही है, यूनिवर्सिटी उसी को ही मिलती है जो कंसिस्टेंसी रखता है, जो थोड़ा थोड़ा करके पढ़ता है और जो क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करता है। ठीक है, तो कोई भी शॉर्टकट नहीं है। या फिर आपको लगे कि हमें खुद से preparation नहीं हो रही मैम, आप हेल्प कर दो, तो मेरे कंप्लीट कोर्स भी चलते हैं। अगर आपको लगता है कि हमें लेने चाहिए देन यू कैन. काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आए हैं, टॉप रैंक्स भी हमारे जो कोर्स है इंडिविजुअली मैं ही रन करती हूँ, एक दो हमने अभी शुरू किए हैं टीचर्स साइड बाय साइड कि आपकी जो हेल्प करें। तो बॉटनी हो, जूलॉजी हो, लाइफ साइंस हो, सी यू ई टी हो या कोई भी एग्ज़ाम हो, आपकी अच्छे से preparation हो जाएगी। आप पूरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। कुछ बच्चे कहेंगे मैम थोड़ा सा फ़ीस कम कर दो। अगर आपको लगता है आप यहाँ से पढ़ के अच्छा कर लोगे तो वो अच्छी चीज़ है ना। प्राइवेट में वन लाख देने की जगह यहाँ थोड़ा सा इन्वेस्ट करके गवर्नमेंट में जाओ, वहाँ पे दस बीस हज़ार में पढ़ो। बाकी अगर जो भी चीज़ें होती हैं वो लगे कि yes we can manage then we can. बाकी कोई भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। अगर कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो या फिर आपको लगता है कि हमें कुछ रेगुलर गाइडेंस चाहिए तो टेलीग्राम पे मेरा ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना, मेरा जो ऐप है एंड्रॉयड से उसको भी डाउनलोड कर लेना, और कोई भी समस्या है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अब बात आई कि क्या-क्या करना है, मैंने बता दिया। सिलेबस डाउनलोड करना है, यूनिट का नाम लिखना है, बेसिक से पढ़ना शुरू करना है। या तो ऐसे कर सकते हो पूरा बेसिक एक बार में पढ़ लिया, क्वेश्चन किए फिर एडवांस, या ऐसे कर सकते हो सेल बायो बेसिक किया, सेल बायो डिटेल, फिर क्वेश्चन, फिर सेल साइकिल, सेल साइकिल के क्वेश्चन डिटेल, ऐसे जैसा भी कंफर्टेबल लगे। दूसरों की स्ट्रेटजी नहीं अपनानी, थोड़ा सा बस गाइडेंस के लिए देखो आप पे जो अडप्ट होता है या फिर आपकी कोई नई स्ट्रेटजी बनती है तो उसको बनाओ, क्योंकि आपके साथ वही वर्क करेगा जिसमें आप कंफर्टेबल हैं। बाकी और कोई भी गाइडेंस चाहिए, टॉपर्स टॉक काफ़ी सारी है चैनल पे, वो इसीलिए होती हैं कि आपके सीनियर्स ने क्या किया था, क्या वो चीज़ आपके लिए सही है, क्या आप भी वैसा करोगे तो आपके लिए भी फ़ायदा होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो वो चीज़ें देखिए। फिर भी लगता है कि मैम कुछ चीज़ें हमें और जाननी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, मैं उसके ऊपर भी फिर नई वीडियो यहाँ पे बना दूँगी। Okay, till then bye bye, take care, all the very best, और अपनी preparation शुरू कर दो और अच्छे से करो।